हलो दोस्तों आप सबी का बहुत बहुत स्वागत है एक और नए वीडियो हैं और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ मेरी फेवरेट जंगलों की दो बिल्कुल रियल होरो स्टोरीज पर दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा HD7 High Definition Dance Classes के बारे में जो की लखनाउ मेवीवे कानन्द हास्पिटल के पास में है तो अगर कोई वहाँ पर Classes जाइन करना चाहता है तो उसके लिए मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Dance Academy के Facebook पेज का लिंक दे दिया है उस लिंक के जरिये आप Classes के बारे में जानकारी पा सकते है तो अब आते हैं अपनी आज की स्टोरी पर आज मैं आपको जंगलों की कुछ बहुत ही डरावनी कहानिया सुनाने वाला हूँ जंगल की कहानिया मेरी भी बहुत फेवरेट होती है क्योंकि मेरा मानना है कि जंगल में ऐसा बहुत कुछ है जिसके बारे में इनसान अभी तक ज्यादा नहीं जान पाया है तो पहली घटना जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो बांगला देश में गटी थी पर ये घटना काफी पुराने समय की है उस समय बांगला देश पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था और वो पूरी पाकिस्तान काहलाता था ये घटना पेपर मैन 84 नाम के एक यूजर नेम वाले शक्स ने पोस्ट की थी तो अब आगे मैं आपको उन्हीं की नजरिये से ये पूरी घटना बताऊंगा मैं आपको अपना नाम नहीं बताऊंगा पर मैं इतना बता सकता हूँ कि मैं पाकिस्तान का रहने वाला हूँ और मेरे पापा पाकिस्तान आर्मी के एक रिटार्ड सिपाही है और जो घटना मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ वो मेरे पापा के साथ तब घटी थी जब बांगला देश पाकिस्तान का हिस्सा हुआ करता था दरसल मेरे पापा ने जब पाकिस्तान आर्मी जॉइन की थी तब उनको ट्रेनिंग के लिए पूर्वी पाकिस्तान यानि की आज के बांगला देश भेजा गया था वहाँ पर मेरे पापा और उनके एक साथी जवान को जंगल के बीचो बीच टेंट में पूरा एक हफता बिताना था ये उनकी ट्रेनिंग का ही एक हिस्ता था तो अपनी ट्रेनिंग पूरी करने के लिए वो लोग आबादी से 80 किलोमीटर दूर जंगल के बीचो बीच टेंट में रहने लगे जंगल में रहते हुए शुरुआत के दो दिन तो बिलकुल नॉर्मल भी थे पर तीसरे दिन रात को जब मेरे पापा और उनके साथ ही अपने टेंट में सो रहते तब ही उनको अपने टेंट के बाहर से किसी औरत के चिलाने की आवाज सुनाई दी वो औरत मदद के लिए आवाज लगा रही थी उस औरत की आवाद से मेरे पापा और उनके साथी दोनों नींद से जाग गए वो दोनों सोच में पढ़ गए कि आखिर इस घने जंगल में ये औरत कहां से आ गई क्योंकि इनसानी आवादी वहां से बहुत ज़्यादा दूरी पर थी फिर मेरे पापा ने टेंट के बाहर जाकर उस औरत से पूछा क्या हुआ आपको कोई मदद चाहिए क्या तब उस औरत ने कहा कि मैं रास्ता भटक गई हूँ और मुझे बहुत भूग भी लगी है इसके बाद मेरे पापा उस औरत को अपने टेंट में ले गए मेरे पापा ने उस औरत को खाना और पानी दिया खाना खाने के बाद उस औरत ने मेरे पापा से पूछा कि क्या आप यहीं के रहने वाले हैं तो मेरे पापा ने कहा कि नहीं मैं पच्च्ची में पाकिस्तान में रहता हूँ यहाँ पर मैं सिर्फ ट्रेनिंग के लिए आया हूँ इसके बाद उस औरत ने मेरे पापा से कहा कि क्या आप मेरे हाथ के बनी मिठाई खाना पसंद करेंगे मेरे पापा ने कहा हाँ क्यूं नहीं फिर उस औरत ने कहा कि ठीक है अगली बार जब मैं यहाँ आऊंगी तब मैं आपके लिए मिठाईयां बना कर जरूर लाऊंगी इसके बाद वो औरत वहाँ से जाने लगी तब मेरे पापा ने उससे कहा कि आप कहें तो मैं आपको आपके घर तक छोड़ दूँ इस पर उस औरत ने कहा कि आप परिशान मत होईए मैं चली जाओंगी फिर वो औरत वहाँ से चली गई इसके बाद अगली रात को वही औरत फिर से मेरे पापा की टेंट के पास आकर आवाज लगाने लगी मेरे पापा ने फिर से उस औरत को टेंट के अंदर बुलाया और खाना पानी दिया लेकिन अब की बार उसने खाना नहीं खाया बलकि उस औरत ने एक प्लेट में लाई हुई मिठाई मेरे पापा की तरफ बढ़ा दी वो मिठाईयां अभी भी गरम थी और इस बात से मेरे पापा बहुत हैरान थे क्योंकि वो जानते थे कि यहां आस पास कोई भी इनसान नहीं रहता है तो यह औरत आखिर गरम गरम मिठाईयां बना कर कैसे ला सकती है मेरे पापा को उस औरत पे शक होने लगा था कि यह कोई इनसान नहीं है लेकिन उन्होंने उस औरत के सामने ये बात जाहिर नहीं होने दी इसके बाद मेरे पापा को मिठाईयां देकर वो औरत वहां से चली गए फिर तीन-चार दिन तक वो औरत रोज रात को मिठाईयां लेकर मेरे पापा के टेंट पे आती रही इसके बाद एक रात को वो औरत बहुत ही सज सवार कर और साथ में मिठाइयां लेकर मेरे पापा के टेंट में आई फिर उस औरत ने मिठाइयां देने के बाद मेरे पापा से पूछा क्या आप शादी शुदा हैं मेरे पापा के उस समय शादी नहीं हुई थी लेकिन मेरे पापा जानते थे कि आउरत कोई इनसान नहीं है इसलिए उन्होंने उससे जूट बोल दिया उन्होंने कहा कि हाँ मेरी शादी हो चुकी है इसके बाद उस आउरत ने मेरे पापा के साथी जवान से पूछा कि क्या आपकी भी शादी हो चुकी है तो उन्होंने कहा कि नहीं मेरी शादिया भी नहीं हुई है इस पर उस औरत ने मेरे पापा के साथी से कहा कि मैं आपसे शादी करना चाहती हूँ क्या आप मुझसे शादी करेंगे इस बात पर मेरे पापा के साथी ने कहा कि नहीं मैं आपसे शादी नहीं करना चाहता ये बात सुनते ही वो औरत बहुत गुसा हो गई फिर उस औरत ने मेरे पापा और उनके साथी से गुसे में कहा कि तुम दोनों ने मेरा बहुत समय खराब किया है और इसके लिए तुम दोनों बहुत पच्चता होगे इतना बोलते हुए उस औरत ने गुसे में मिठाईयों को जमीन पर फेक दिया फिर वो वहां से चली गई मेरे पापा और उनके साथी उस औरत की लाई मिठाईयों को खाते नहीं थे बलकि रोजाना उस औरत के जाने के बाद उस औरत की लाई हुई मिठाईयों को टेंट से दूर ले जाकर फेक देते थे पर उस रात वो मिठाईयां जमीन पर गिर गई थी तो उन्होंने सोचा कि अगली सुबह सफाई करते समय उस मिठाई को वहां से हटा देंगे फिर अगली सुबह जब मेरे पापा और उनके साथी नींद से उठे तो उन्होंने देखा कि बीती रात को जिस जगा पर उस औरत की लाई हुई मिठाई गिरी थी वहां पर अब मास के टुकडे पड़े हुए हैं ये देखकर मेरे पापा और उनके साथी बहुत घबरा गए फिर कुछ दिन रुकने के बाद मेरे पापा और उनके साथी वहां से चले गए इस हादसे के बारे में मेरे पापा ने काफी सालों तक किसी को कुछ भी नहीं बताया था क्योंकि उन्हें मालूम था कि कोई भी उनकी बात का भरोसा नहीं करेगा मेरे पापा का मानना है कि जंगल में जिस औरत से उनका सामना हुआ था वो एक चुड़ायल थी दोस्तों ये थी पहली होरो स्टोरी और अब मैं आपको सुनाता हूँ जंगल की ही एक और रियल होरो स्टोरी दूसरी स्टोरी जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ वो अमेरिका के येलो स्टोन नैशनल पार्क की है ये घटना रेडिट पर एड्रियन नाम के एक शक्स ने पोस्ट की थी तो आगे की घटना मैं आपको एड्रियन के point of view से सुनाओंगा मेरा नाम एड्रियन है मैं अमेरिका की मॉन्टाना स्टेट का रहने वाला हूँ और आज मैं आपको अपने साथ हुई एक बहुत ही भयानक और बिल्कुल असली घटना बताने जा रहा हूँ अभी मैं 24 साल का हूँ पर जब ये घटना मेरे साथ हुई थी तब मैं 8 साल का था तो बहुत साल पहले जब मैं आठ साल का था तब एक बार मेरे मम्मी पापा मुझे अपने साथ लेकर कैम्पिंग करने गए थे मेरे मम्मी पापा को कैम्पिंग करना बहुत पसंद था इसलिए वो अक्सर अपने काम से छुटी लेकर कैمपिंग करने जाते रहते थे मैं अपने माबाप की एकलौती आुलाद हूँ इसलिए वो मुझे भी अपने साथी कैमपिंग के लिए लेकर जाते थे तो मुझे बहुत अच्छे से याद है कि जब मैं 8 साल का था तब एक बार मेरे मम्मी पापा मुझे अपने साथ लेकर कैम्पिंग करने गए थे मेरे मम्मी पापा कैम्पिंग के लिए यलो स्टोन नैशनल पार्क गए थे यलो स्टोन नैशनल पार्क एक बहुत बड़ा नैशनल पार्क है जहांपर घने जंगल और कई बड़े पहाड़ है तो हम सब दोपहर के समय ही नैशनल पार्क पहुँच गये थे मेरे मम्मी पापा ने जंगल के काफी अंदर जाकर टेंट लगाया और साथी उन्होंने रात को कैंप फायर जलाने के लिए लकड़ियां भी इखटा कर ली मेरे मम्मी पापा ने तीन दिन तक कैंपिंग करने का प्लान बनाया था तो पहली रात को हम सब बहुत आराम से खाना खाकर सो गए फिर अगली सुबा नाश्ता करने के बाद मम्मी पापा मुझे साथ लेकर जंगल में घूमने चले गए अपने मम्मी पापा के साथ जंगल में घूमते हुए मुझे महसूस हुआ कि जंगल कितना सुंदर होता है वैसे जल्दी मुझे ये भी पता चलने वाला था कि जंगल सुन्दर होने के साथ साथ बहुत रहसमई और खतरनाग भी है खेर जब मैं अपने मम्मी पापा के साथ जंगल में आगे जा रहा था तब ही मुझे अपने से थोड़ी दूरी पर एक हिरन दिखाई दिया वो हिरन मुझे बहुत ही अजीब लग रहा था पता नहीं ऐसा क्यों लेकिन मुझे उस हिरन में कुछ गड़बड सी लग रही थी मैंने बस कुछ मिनट के लिए वहाँ पर खड़े होकर उस हिरन को देखा था कि तभी मैंने गवर किया कि मेरे मम्मी पापा मेरी नजरों से गायब हो चुके हैं ये देखकर मैं बहुत घबरा गया फिर इसके बाद जब मैं दोबारा उस हिरन की तरफ पलटा तो मैंने देखा कि वो हिरन अब वहाँ से गायब हो चुका है उस समय मेरी समझी नहीं आया कि आखिर अचानक से ये सब क्या हो गया फिर मैं घबराहट में इधर उधर भागने लगा जंगल में सारे पेड मुझे एक जैसे लग रहे थे अपने कैंप तक पहुँचने का रास्ता मुझे समझी नहीं आ रहा था अब मुझे बहुट डर लगने लगा था मैं सोच रहा था कि शायद अब मैं अपने मम्मी पापा को कभी नहीं देख पाऊंगा यही सब सोच कर मैं रोने लगा और रोते रोते मैं अपनी मम्मी पापा को आवाज लगाने लगा लेकिन किसी ने भी मेरी आवाज का कोई जवाब नहीं दिया फिर जंगल में यहां वहां भटकते भटकते शाम होने लगी अब हलका हलका अंधेरा होना शुरू हो चुका था और जंगल में अकेले होने के डर से मेरा कलेजा बैठा जा रहा था मैं डरा सहमा इधर उधर भटक रहा था कि तभी मुझे अपने से थोड़ी दूरी पर एक लड़का दिखाई दिया वो लड़का मुझे से काफी बड़ा था देखने में वो लगबग 14-15 साल का लग रहा था उस लड़के के कपड़े बहुत पुराने और फटे हुए थे उसका शरीर भी बहुत पतला था और उसका चहरा ऐसा था जैसा किसी लाश का होता है उस लड़के को देखकर मैं इतना ज़्यादा डर गया कि डर के मारे मैं जहां खड़ा था वहीं पर जम गया फिर वो लड़का चलते हुए मेरे पास आया और मुझसे बोला कि क्या तुम खो गयो तुम्हारा परिवार कहा है उस लड़के का जवाब देते हुए मैंने कहा मैं अपने मम्मी पापा के साथ में ही था लेकिन मैं उनसे अलग हो गया और जंगल में रास्ता बटक गया इसके बाद उस लड़के ने मुझसे कहा कि चलो मैं तुमको तुम्हारे परिवार तक पहुँचा देता हूँ इतना बोलकर उस लड़के ने बहुत जोड़ से मेरा एक हाथ पकड़ दिया और फिर वो लड़का मुझे अपने साथ लेकर जंगल के एक तरफ जाने लगा उस लड़के का हाथ बिलकुल बर्फ जैसा ठंडा था और उसने बहुत ताकत से मेरे हाथ को पकड़ रखा था उस समय मैं बहुत ज़्यादा डरा हुआ था साथी मेरे दिमाग में उस समय बहुत अजीब जीब से खयाल आ रहे थे मैंने जंगल में रहने वाले शैतानों की कई कहानिया सुनी थी मैंने सुना था कि वो शैतान बच्चों को मार के खा जाते हैं उस समय मुझे ऐसा लग रहा था जैसे वो लड़का भी मुझे मारना चाता है मैं रोते हुए उस लड़के के साथ साथ चल रहा था पर तभी उस लड़के ने अपने होटों पर उंगली रखते हुए मुझे शांत रहने का इशारा किया अब डर के मारे मेरी हालत बहुत ज़्यादा खराब हो गए थी फिर मैंने डरते हुए उस लड़के से पूछा कि क्या तुम मुझे मार डालोगे मेरी बात का उस लड़के ने जवाब दिया कि मैं यहां तुमको मारने नहीं बलकि बचाने आया हूँ उस लड़के की बात सुनकर मुझे बहुत हैरानी हुई फिर मैंने उससे दोबारा सवाल पूछा तुम मुझे यहां किस से बचाने आया हो मेरी इस बात का उस लड़के ने कुछ ऐसा जवाब दिया जिसे सुनकर मेरे पैरों के नीजे से जमीन किसक गई उस लड़के ने कहा कि मैं तुम्हें उस शैतान से बचाने आया हूँ जिसने मेरी जान ली थी उसकी बात सुनके मैं थोड़ी देर के लिए चुप हो गया पर फिर मैंने उस से पूछा कि तुम किस शैतान की बात कर रहे हो मेरी बात का उस लड़के ने कोई जवाब नहीं दिया अब धीरे धीरे जंगल में अंधेरा बढ़ने लगा था फिर तभी अचानक से मुझे अपने पीछे कुछ दूरी से मेरे पापा की आवाज सुनाई दी मेरे पापा कह रहे थे यहां आओ आड्रियन मैं यहां हूँ देखो मैं यहां हूँ अपने पापा की आवाज सुनकर मैं बहुत खुश हो गया था फिर मैंने उस लड़के से तुरंट कहा कि देखो मेरे पापा मुझे ढूंडते हुए यहां आ गए है मुझे उनके पास जाने दो मेरी बात पर उस लड़के ने कहा कि वो तुम्हारे पापा नहीं है सीधे चलते रहो इतना बोलकर वो लड़का और तेजी से चलने लगा अब मुझे लगने लगा था कि पक्का ये लड़का मुझे मारने वाला है इसलिए ये मुझे मेरे पापा से दूर ले जा रहा है मैं बार बार अपने पीछे मुणकर पापा को देखने की कोशिश कर रहा था कि तभी अचानक से मुझे अपने पीछे से एक भयानक गुराने की आवाज सुनाई दी वो भयानक आवाज सुनकर मैं समझ गया कि मेरे पापा की आवाज में कोई और मुझे अपने पास बुला रहा था तभी मुझे अपने पीछे पेडों के हिलने की आवाज आने लगी ऐसा लग रहा था जैसे कोई बड़ा सा जानवर पेडों के बीच से भाग रहा हो मेरी तो समझी नहीं आ रहा था कि आखिर ये सब हो क्या रहा है फिर तभी अचानक से मुझे मेरे मम्मी पापा दिखाई दिये वो पुलिस वालों के साथ खड़े होकर बाते कर रहे थे और बहुत परिशान लग रहे थे फिर जैसे ही मैंने अपने मम्मी पापा को देखा वैसे ही वो लड़का रुख गया इसके बाद उस लड़के ने मुझे कहा मैं तुम्हें वेंडिको से बचा रहा था उसी शैतान ने मुझे मारा था अब आगे से कभी भी तुम जंगल में अपने परिवार से अलग मत होना और ना ही कभी जंगल के अंदर उस शैतान का नाम लेना इतना बोलकर उस लड़के ने मेरा हाथ छोड़ दिया फिर मैं भाग कर अपने मम्मी पापा के पास पहुँच गया मम्मी पापा बहुत परिशान थे और उन्होंने मुझे देखते ही पूछा कि एड्रियन तुम कहां चले गए थे हम कितना परिशान हो रहे थे तुम्हारे लिए तब मैंने अपने मम्मी पापा से कहा कि मैं जंगल में खो गया था और उस लड़के ने मुझे आप तक पहुचाया है मेरी बात पर मेरे मम्मी पापा ने कहा कि किस लड़के ने तुम किस की बात कर रहे हो फिर जब मैंने पलट कर उस लड़के की तरफ देखा तब मैंने पाया कि वो लड़का वहां से गायब हो चुका था इतने सालों बाद भी मुझे उस लड़के का चहरा अच्छी तरह याद है मुझे लगता है कि वो लड़का वेंडिगो का शिकार बन गया था और उसकी आत्मा ने मेरी जान बचाई थी वरना मैं भी वेंडिगो का शिकार बन जाता तो दोस्तों ये थी आज की दो बिल्कुल रियल हरो स्टोरी और दूसरी स्टोरी जो अभी आपने सुनी है ये वेंडिगो के बारे में थी अगर आप वेंडिगो के बारे में नहीं जानते हैं तो मैं आपको शॉर्ट में बताना चाहूंगा कि वेंडिगो एक बहुत ही ताकतवर और बहुत खतरनाक शैतान होता है और ये ज्यादा तर ठंडी जगहों पर पाया जाता है और उमीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको मेरे वीडियो और मेरी दियोई जानकारी अच्छी लगती ही तो प्लीज मेरे वीडियो को शेयर करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए बाकि आप मेरे इंस्टाग्राम भी फॉलो करिये क्योंकि मैं वहाँ पर बहुत अच्छी अच्छी जानकारियां देता रहता हूँ ऐसे वीडियो जो मैं यूट्यूब पर अप्लोड नहीं कर सकता हूँ वो मैं इंस्टाग्राम पर अप्लोड करता हूँ मैं अपने इंस्टाग्राम पर बहुत अच्छी अच्छी जानकारी देता हूँ तो आप लोग मेरे इंस्टाग्राम को भी फॉलो कर सकते हैं बाकी अगला वीडियो मैं गोट मैंन के उपर बनाऊँगा और उसके बाद मैं वीडियो बनाऊँगा ड्वान डे नाम के क्रीचर के उपर तो मिलते हैं आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए हरे क्रिश्ना